तो क्या बिहार में बिजली बिल लेने के लिए जिस prepaid meter का इस्तेमाल होता है, जिस पर तमाम प्रकार के सवाल उठाए जाते हैं, कहा जाता है कि prepaid meter आने के बाद से पांच सौ रुपए का बिल पंद्रह सौ रुपए का हो जाता है, वो prepaid meter बंद हो जाएगा, उस prepaid meter से बिजली कंपनियां बिजली बिल नहीं वसूलेंगी। यह सवाल इसलिए या इसकी चर्चा इसलिए चल रही है क्योंकि बिहार विद्युत नियामक आयोग की तरफ से एक जन सुनवाई की गई। अब जन सुनवाई क्यों होती है? तो कभी भी जब बिजली का रेट बढ़ाना होता है, जब बिजली की दरों में बढ़ोतरी के साथ ही कुछ अन्य बदलाव करने होते हैं, तब वहां पर तमाम संगठनों के कुछ लोगों से बातचीत की जाती है। बिजली विभाग की तरफ से वहां पर पूरी की पूरी सुनवाई होती है और वहीं पर सबसे ज्यादा किसी ने प्रश्न उठाया, सबसे ज्यादा किसी ने सवाल उठाया तो वो prepaid meter को लेकर, और उसके बाद से विभाग ने आश्वस्त किया कि इस पर हम विचार करेंगे, इस पर आगे क्या कुछ हो सकता है हम विचार करके बताएंगे। अब बिजली की दरों को लेकर कहा गया कि पांच दशमलव आठ रुपया के हिसाब से आप बिजली खरीद रहे हैं और यहां पर लोगों को आठ दशमलव पांच रुपया के हिसाब से बिजली बेच रहे हैं, फिर भी आपको नुकसान हो रहा है, तो आखिरकार यह नुकसान कैसे हो रहा है, आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
मैं पिंटू कुमार रैपिडो कैप्टन हूँ, जिसमें कमाई आज हमारी अर्निंग नौ सौ इकसठ रुपया है और प्लस चार सौ रुपया इंसेंटिव है। और पटना में रहकर अच्छा बेहतर और अर्निंग कर सकते हैं। इसमें पच्चीस से तीस हजार रुपया मंथली कमा सकते हैं। और इसमें जो है बहुत ही बेनिफिट और ये हेल्थ इंश्योरेंस और रैपिडो कंपनी के तरफ से बीच बीच में काफ़ी सारे ऑफर भी आते रहते हैं, जिसका लाभ हमेशा आप उठा सकते हैं। और आज ये रैपिडो कैप्टन से जुड़कर मैं काफ़ी अच्छा बेहतर और अच्छा काम कर रहा हूँ। इससे जुड़ने से बहुत सारे फायदे हो जाते हैं। इससे जुड़ने के लिए सबसे आसान और बेहतर तरीका यही है, प्ले स्टोर में जाइए, रैपिडो कैप्टन डाउनलोड कीजिए और आरसी और डीएल उसमें जमा करके अप्लाई कर दीजिए और आप इससे जुड़कर अच्छी कमाई कर सकते हैं।
लोग कहते हैं कि prepaid Meter में गड़बड़ी है और prepaid Meter में गड़बड़ी के बाद जो बिजली कंपनियां हैं, जो बिजली विभाग है, वो जनता को चोर कह रही है। मतलब कि उसको लगता है कि जनता चोरी कर रही है, लेकिन सच्चाई यह है कि पाँच सौ रुपए के बिजली का बिल पंद्रह सौ, दो हजार रुपए आ रहा है और इसी बात को लेकर सवाल उठाया जा रहा है। वहां पर सवाल उठाया जाता है कि आखिरकार अगर कोई कहता है कि बिजली बेचने में सरकार को नुकसान है या बिजली कंपनियों को नुकसान है, तो बिजली खरीदने का जो रेट है वो पाँच दशमलव आठ रुपया यूनिट के हिसाब से खरीदा जा रहा है और उसी बिजली को जब बेचा जा रहा है तो आठ दशमलव पाँच रुपया के हिसाब से। तो आखिरकार इतना ज्यादा डिफरेंस है, उसके बावजूद नुकसान बिजली कंपनियों को कैसे हो रहा है? जबकि अगर मीटर की बात की जाए तो हर जगह पर मीटर से ही पैसा वसूला जा रहा है और अगर बिजली की चोरी हो रही है तो इसके लिए दोषी कौन है? इसके लिए दोषी सरकार है, बिजली कंपनियां हैं कि वो नहीं पकड़ पा रही हैं। सवाल वाजिब ही है कि अगर बिजली की चोरी हो रही है और बिजली कंपनियों को नुकसान हो रहा है तो इसके एवज में जो व्यक्ति बिजली का बिल भरता है वही पैसा तो नहीं देगा कि बिजली कंपनियां कहेंगी कि हमको नुकसान हो रहा है तो जितने लोग पैसा दे रहे हैं उतने ही लोगों से हम और अधिक पैसा लेंगे जिससे कि नुकसान की भरपाई हो जाए। कुल मिलाकर जब वहां पर जन सुनवाई हुई तो उसमें पूछा गया कि बिजली के रेट को बढ़ाने के लिए जो तमाम प्रकार की चर्चा चल रही है उस पे बारे में लोग क्या सोचते हैं, कितनी बिजली की रेट बढ़ाई जा सकती है। तो वहां पर तमाम लोगों ने जो बोला उसके अनुसार बिजली बिल पहले से ही बिहार में ज्यादा है। दूसरी, अगर बिजली बिल बढ़ती है तो इस बात को भी समझना होगा कि जो कंपनियां जिनको बिजली की अत्यधिक उपयोग की जरूरत होती है वो कंपनियां बिहार में क्यों आएंगी, जबकि बिहार से बेहद सस्ती बिजली अगल-बगल के राज्यों में मिल रही है। तो वो कंपनियां किसी अगल-बगल के राज्य में जाएंगी, वहां पर अपना काम करेंगी, वहां पर अपनी फैक्ट्री लगाएंगी, क्योंकि यहाँ पर बिहार में तो उनको बिजली का बिल ही बेहद महंगा पड़ेगा। बाकी अब जन सुनवाई हुई है, बिजली बिल को लेकर तमाम राजनीतिक दल भी कह रहे हैं कि बिजली बिल पूरे भारत में सबसे ज्यादा महंगा बिहार में है। बाकी अब आगे देखिए कि क्या कुछ होता है, prepaid Meter को लेकर क्या कुछ किया जाता है, क्योंकि सबसे ज्यादा सवाल prepaid Meter को लेकर ही उठ रहा है। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है, या prepaid Meter को लेकर आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी इसके बारे में अपडेट आएगा वो हम आप तक पहुंचाएंगे। आप जनता के साथ बने रहिए। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।